एक कुंडली सौ समाधान, देश की हर ज्योतिषीय पद्धति के समावेश के साथ संपूर्ण, आकर्षक और सबसे सटीक AstroSage बृहत कुंडली आज अभी लें, क्योंकि भविष्य में ही छिपे हैं जीवन के संकेत।
हर हर महादेव। आपने क्लिक किया AstroSage, the number one in astrology. आपने सुना होगा दुनिया का सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग, पर कन्या राशि वाले ऐसे शख्स होते हैं जो इस रोग की पुड़िया बनाकर दरिया में फेंक देते हैं। कन्या राशि वाले यूं तो मस्त मौला होते हैं जो कहते हैं भाड़ में जाए दुनिया, हम बजाए हारमोनिया। कन्या राशि वालों के लिए मार्च की भविष्यवाणी करूंगी, जिस वजह से आपने वीडियो क्लिक किया है, लेकिन उससे पहले दो तीन बातें बता देती हूँ। पहले मैं आपको बता देती हूँ कि वो कौन-कौन से प्लैनेट है जो ट्रांजिट करेंगे तो आपके जीवन में आएंगे उतार या चढ़ाव, और वो फेस्टिवल्स कौन-कौन से हैं जो आपको जानना है। डेट्स को लेके हमेशा कंफ्यूजन रहती है आपको, जैसे मार्च है तो होली होगी, तो होली में आ, डेट को लेके जो कंफ्यूजन है वो कंफ्यूजन दूर हो जाएगी, और भी जो एकादशी वगैरह है वो सारी जानकारी मैं आपको दे देती हूँ इन लिस्ट के जरिए। तो मिल गई लिस्ट कन्या राशि वालों। आपको आगे की बातें बता दूं उससे पहले मार्च बॉर्न जातकों को उनकी कुछ खूबियां मैं बता देती हूं। अगर आपका जन्म मार्च में हुआ है, साल में कभी भी हुआ, किसी भी साल में हुआ हो, अगर आप मार्च बॉर्न हैं तो आप होंगे अट्रैक्टिव और अकोमोडेटिंग, बोले तो आकर्षक और मिलनसार किस्म के। ट्रैवलिंग बहुत पसंद आती है आपको और आप में इंट्यूशन पावर बहुत शार्प है। आप जितने नॉर्मल दिखाई देते हैं आपके विचार और व्यूज उससे कहीं ज्यादा बड़े होते हैं, मतलब आप खूब एम्बिशियस होते हैं बहुत ज्यादा। मार्च बॉर्न एसेंडेंट की क्वालिटी ये होती है कि आप जिम्मेदारियों वाले पद पर पहुंचते हैं, योग्यता के बल पर ही पहुंचते हैं और इसी योग्यता के दम पर आप सक्सेसफुल भी होते हैं। किसी भी टॉपिक पर बोलने या लिखने से पहले उसके बारे में सारी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए होती है। रिसर्च काफी पसंद है आपको, आप लॉ एंड ऑर्डर की रेस्पेक्ट करने वाले होते हैं, वर्क प्लेस पर बहुत डिसिप्लिन्ड होते हैं, पर नेचर आपका मस्त मौला सा है। बंच ऑफ कॉन्ट्रडिक्शंस आप में होता है, आप एट टाइम्स बहुत कैलकुलेटिव मैनर में होते हैं और सब कुछ इस तरीके से एग्जीक्यूट भी करते हैं। किसी भी महफिल की जान होते हैं आप। कभी-कभी ऐसा बदलाव आप किसी की लाइफ में कर देते हैं जिससे आपके फ्रेंड्स और रिलेटिव्स एकदम सरप्राइज्ड रह जाते हैं, आश्चर्यचकित रह जाते हैं। अभी आप डुअल स्टैंडर्ड वाले भी हो सकते हैं, यानी कि आपका नेचर दो तरफा हो सकता है और इसकी वजह है आपका आसानी से इन्फ्लुएंस हो जाना। कोई मामला है, दो लोग आपके पास मामला लेकर आ रहे हैं, आपको इनकी बात भी सही लगेगी, इनकी बात भी सही लगेगी, और इस वजह से आप डिसीजन लेने में कभी-कभी हेजिटेट कर जाते हैं।
स्पिरिचुअलिटी की तरफ आपका झुकाव होता है, प्रैक्टिकल अप्रोच रखेंगे अगर आप तो बहुत पैसे कमाएंगे। लेकिन ये पैसे आप कहाँ खर्च करते हैं? आप अपने लव मेट पर ये पैसे खर्च कर देते हैं और कभी-कभी ये लव मेट आपके लिए सही नहीं भी होता, ये आपके लिए एक छलावा भी हो सकता है और ज्यादातर मामलों में छलावा ही होता है। जब आप सारे पैसे उड़ा चुके होते हैं तब आपको रियलाइज होता है कि नहीं, ये तो गलत कर दिया। खैर, तो सोच समझकर कोई भी आप कदम उठाएं। आपके लिए दो हिदायतें हैं। पहली कि आप स्ट्रॉन्ग हेड रहिए और नशे से दूर रहिए। नशा आपका करियर बर्बाद कर सकता है। यूं तो नशा हर किसी के लिए बुरा ही है, जरूरत से ज्यादा कर लिया तो, लेकिन आपके लिए नशा सही नहीं है। अगर आप मार्च बॉर्न प्रिंसेस हैं, अगर आप महिला हैं, लड़की हैं, तो आप बेहद हसीन होंगी। आपको सजना संवरना बहुत पसंद होता है। एडवेंचर्स और मिस्ट्री आपको बहुत लुभाते हैं और आप पर विश्वास करना यहाँ पर देखें तो थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है, क्योंकि आप किसी की भी सीक्रेट को बहुत स्पाइसी बनाती हैं और उसके बाद इधर उधर गॉसिप करने में आपको बहुत मजा आता है। थोड़ा सा कंट्रोल अगर आप अपनी चंचलता पर रख लेंगे और अपना फोकस गोल की तरफ रखिएगा तो दुनिया आपके कदमों में होंगी। और कुछ टिप्स दे दे रही हूँ, जैसे कि कुछ लकी नंबर्स हैं आपके लिए, तीन डिजिट्स हैं जैसे थ्री, सेवन और नाइन। इन तीन डिजिट्स के साथ आप काम कीजिए, सक्सेस मिलेगी। कलर है ग्रीन, येलो और पिंक, इन तीन कलर्स के साथ काम कीजिए, आपको सक्सेस मिलेगी। लकी डे है संडे, मंडे और सैटरडे, इन तीन दिनों में कुछ काम कीजिए तो सक्सेस मिलेगी। अब संडे, मंडे, सैटरडे क्यों कह रही हूँ मैं, क्योंकि संडे सबसे ज्यादा लकी है, उससे थोड़ा सा कम मंडे लकी है और उससे थोड़ा सा कम सैटरडे लकी है। बाकी फिर जो दिन होते हैं सामान्य से वो हैं। मार्च बॉर्न से अब वापस स्विच कर लूं मैं कन्या राशि, जिस वजह से आपने वीडियो क्लिक किया है। कन्या राशि वाले तीन नक्षत्र मिले हुए हैं आपको, एक उत्तरा फाल्गुनी है, हस्ता है और चित्रा है। उत्तरा फाल्गुनी के देव और स्वामी दोनों ही कौन है? सूर्य हैं, जो हर गुण की मात्रा आप में संतुलित रखते हैं। हस्त नक्षत्र के देव हैं सूर्य और स्वामी है चंद्रमा। ये आपको लुक वाइज बहुत अट्रैक्टिव बनाते हैं और वर्चुअल वर्ल्ड में आपको जीना सिखाते हैं। आप में कई गुण एक साथ होते हैं, जैसे कि आप लिटरेचर में रुचि रखने वाले हो सकते हैं, ऑटो, मेट्रो, ट्रेन वगैरह में आप जिन्हें नॉवल पढ़ते हुए पाते हैं ना, उनसे 80% लोग ऐसे होते हैं जिनकी राशि वर्गो होती है, कन्या होती है। बड़ी लगन से आप अपना काम करते हैं और इश्क में तो आपका जोर ही नहीं, बड़े बड़े आशिकों को आप बस यूं ही मात दे जाएं। तीसरा है चित्रा नक्षत्र, देव विश्वकर्मा है और स्वामी मंगल है और ये आपको बनाता है शौकीन। किस चीज का शौकीन? मान सम्मान के आप आकांक्षी होते हैं। कभी कभी बच्चों जैसा व्यवहार भी आप कर जाते हैं, छोटी छोटी बातों पे रूठ जाएंगे, मान मनावल चाहिए फिर मान भी जाते हैं, तो ये सब आपके नक्षत्र करवाते हैं आपसे। अब आप थोड़े ज्यादा इमोशनल हो जाते हैं कभी कभार और खुलकर अपनी इमोशंस जब आप जाहिर करते हैं तो कभी कभी ऐसा होता है कि आप सही जगह पे जाहिर नहीं करते। हालांकि आपकी सोच स्पष्ट होती है, साफ होती है, बेफिजुल की बातों को आप तवज्जो नहीं देते, लेकिन भी क्या होता है कि इस इमोशन को वो सही प्लेटफॉर्म नहीं मिल पाता, इसलिए आपके आप इमोशनली हर्ट भी जल्दी हो जाते हैं। महीना कैसे बीतेगा आपके लिए मार्च का, ये अब मैं बता देती हूँ आपको। पहले करियर, तो करियर के लिहाज से इस महीने में कन्या राशि के जातकों को सफलता मिलेगी। आपके जो सीनियर्स हैं, जो बॉस हैं, वो आपकी तारीफ करेंगे। वर्क प्लेस में ट्रांसफर हो सकता है। कारोबारियों को किसी काम के सिलसिले में ट्रैवल करना पड़ सकता है। आपका फाइनेंशियल फ्रंट जो है वो मजबूत रहने वाला है मार्च भर। धन से जुड़े जो मामले हैं इसे लेकर आपके पिता से कोई सलाह या उनके जो सुझाव हैं वो आपके लिए बहुत कारगर साबित होंगे। कहिए तो संजीवनी का काम करेंगे, तो पिताजी जो कहते हैं वो सुनिएगा, उसका पालन कीजिएगा, सफलता दिलाएंगे आपको वो हंड्रेड परसेंट। शिक्षा कैसी रहने वाली है आप कन्या राशि वालों के लिए, तो अगर आप स्टूडेंट हैं, आपकी राशि कन्या है, तो आप अच्छा परफॉर्म करेंगे। इस राशि के कुछ स्टूडेंट्स हैं जो आ, जिनके सिलेबस से परे जो पुस्तक किताबें हैं, पुस्तकें हैं, वो अगर आप पढ़ेंगे तो आपको ज्यादा इंटरेस्ट आएगा। क्या होता है कि एकेडमिक्स में उतना इंटरेस्ट नहीं होता एट टाइम्स जो, जो आपको नॉवेल वगैरह पढ़ने में होता है, जैसे कि कन्या राशि वालों का ये बेसिक इंस्टिंक्ट भी है। तो ये फोकस आपको शिफ्ट करना है अपनी एकेडमिक्स में, सिलेबस की किताबें भी पढ़नी चाहिए, इसमें भी ज्ञान की ही चीजें लिखी रहती हैं। किसी सब्जेक्ट में कोई प्रॉब्लम आ रही हो, इंटरेस्ट नहीं जग रहा हो, तो आपको आपके मेंटोर की, आपके सीनियर्स की सहायता लेनी चाहिए। पारिवारिक जीवन में अनुकूल परिणाम आपको मिल जाएंगे। परिवार के लोगों के साथ आप किसी रिश्तेदार के घर भी जा सकते हैं। आपके पिता को जीवन में इस दौरान कोई उपलब्धि मिल सकती है जिससे आपका पूरा परिवार बहुत खुश रहेगा। अब आपको मैं बता दूं कि अगर आपकी शादी हो रखी है तो कैसा बीतेगा आपके लिए मार्च का महीना, और अगर आप किसी रिलेशनशिप में हैं तो आपके लिए कैसा बीतेगा मार्च का महीना। पहले मैरिड, तो मैरिड जो हैं उनके लिए थोड़ा सा वक्त सही नहीं है क्योंकि आप मिसअंडरस्टैंडिंग्स का शिकार होंगे, आपके बीच गलतफहमी आएगी, इस वजह से वाद विवाद होगा और इसका खामियाजा क्या होता है तो आपको पता ही है। जीवन साथी के साथ, घर वालों के साथ भी आपकी अनबन हो जाएगी। तो इस महीने में आपको अपनी वाणी पर, गुस्से पर कंट्रोल रखना है। ज्यादा से ज्यादा चुप रहने की कोशिश कीजिएगा, गुस्सा पार्टनर पे जाहिर मत होने दीजिएगा। अगर गुस्सा है तो इस एंगर को आप कन्वर्ट कर दीजिए। देखिए एंगर भी एक काइंड ऑफ इमोशन होता है, तो क्या है कि अगर हमें इमोशन जाहिर ही करना है तो हम उसे कन्वर्ट कर सकते हैं, क्योंकि हम जो ऊर्जा होती है वो ऊर्जा एक रूप से दूसरे रूप में जाती है। तो जो आपका इमोशन है इसको आप कन्वर्ट कर दीजिए दूसरे इमोशन में। आप इसको आ, किसी बच्चे के साथ खेल लिया तो आपको खुशी मिल गई, तो आपका जो एंगर है वो इमोशन कन्वर्ट होके वो खुशी में आ गया। इस तरीके से कुछ ने आपने एडवेंचर कर लिया तो जो आपका एंगर है वो आपके लिए वंडरफुल एक्सप्रेशंस ले आएगा, इमोशंस ले आएगा। तो कुछ आप अपने जो एंगर है उसको कन्वर्ट करने की आदत डालिए, क्योंकि ये टेक्निक अगर आपने सीख ली तो आपकी लाइफ के 80% प्रॉब्लम्स आप बस यूं ही सुलझा सकते हैं। अगर आप कन्या राशि के हैं और आप रिलेशनशिप में हैं तो ये महीना आपके लिए शानदार रहने वाला है। आपका जीवन साथी तो नहीं, लेकिन आपका जो सोलमेट है वो आपकी बातों को समझेगा, जो आप उनसे अब तक कह नहीं पा रहे वो उन चीजों को भी समझेगा। लवमेट के साथ समय बिताने के आप बहाने ढूंढते नजर आएंगे इस दौरान, और ये जो आप वक्त बिताने के बहाने ढूंढेंगे आपको वक्त मिलेगा भी, और आपके और आपके लवमेट के बीच नजदीकियां भी बढ़ेंगी। जो डिफरेंसेस चले आ रहे थे वो डिफरेंसेस अब दूर होने का वक्त आ गया है। तो सेहत के लिहाज से कैसा बीतने वाला है आपके लिए मार्च का महीना, तो इस महीने आपको कुछ प्रॉब्लम हो सकती है, कहाँ, थाइज और शोल्डर्स में।
इसके साथ ही आपको एलर्जी भी हो सकती है, धूल भरी जगहों पर जाने से बचिएगा। अपने घर के लोगों की सेहत का आपको ख्याल रखना है। सुबह और शाम सैर करना आपके लिए भी फायदेमंद है और आपकी फैमिली के लिए भी फायदेमंद है। तो मॉर्निंग वॉक की आदत डाल लीजिए, इसके बाद घूमिए, देखिए कितना फायदा पहुंचता है। कन्या राशि के हैं आप, अगर कुछ उपाय करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, तो हर रोज सुबह गायत्री मंत्र का जाप करें, इससे आपको बहुत फायदा होगा और ये रेगुलर कीजिएगा। इस पूरी जानकारी के साथ मेरा अभी का काम खत्म होता है और आपका काम शुरू होता है। आपके तीन काम हैं, कौन-कौन से हैं? अगर आप अभी भी नॉन सब्सक्राइबर है फौरन चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर आपने सब्सक्राइब कर रखा है और पांच लोगों को बोलिए चैनल सब्सक्राइब करने को, और ये काम पूरा होते ही कमेंट सेक्शन में लिखिए पूरे पांच। इसके अलावा अपना ख्याल रखिए और अगली नोटिफिकेशन पर फौरन लौटिए, क्योंकि मैं भी लौटूंगी आपके भविष्य की जानकारी लेकर, वो भी सटीक। ख्याल रखिए अपना, नमस्कार।